नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है सुजीत पांडे, आप देख रहे हैं All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल। हमारे पुराने विद्यार्थियों को पता है कि हम प्रैक्टिस सेट पेपर लाते हैं और सबसे बड़ी बात मिक्स क्वेश्चन लाते हैं। जैसे कि आपको एग्जाम में आता है, एग्जाम में टॉपिक वाइज नहीं आता, कोई क्वेश्चन हिस्ट्री का पूछ लेगा, पॉलिटी का, कोई कुछ कोई कुछ। आपके लिए मिक्स क्वेश्चन लाते हैं, बहुत ही शानदार क्वेश्चन लाते हैं। और ये वीडियो भी मिक्स क्वेश्चन का आपको इसमें कम से कम 20 या 30 क्वेश्चन सही करने हैं, बहुत शानदार क्वेश्चन है। करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। कोशिश करिए 20 से 30 क्वेश्चन आपके mcq, आपके टेस्ट, मॉडल पेपर सही हो। पहला प्रश्न देखिए, भारत में संपूर्ण क्रांति के पक्षधर का नाम बताइए। भारत में संपूर्ण क्रांति के पक्षधर का नाम, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण जी। संपूर्ण क्रांति के पक्षधर थे ऑप्शन नंबर ए जयप्रकाश नारायण जी। शक काल पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग किस वर्ष आरंभ हुआ? हिंदू नववर्ष कैलेंडर या शक संवत कब स्टार्ट हुआ? तो ये स्टार्ट हुआ आपका एडी 78 में। 78 ऑप्शन नंबर यहां पर आपका सी राइट आंसर हो जाएगा, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग कैलेंडर। उदयगिरी के पत्थर में काटी गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? तो उदयगिरी में पत्थर से काटी जो गुफाएं हैं, उदयगिरी की गुफाएं ये मध्य प्रदेश में है, सांची का स्तूप है उसके पास में है, ऑप्शन नंबर सी मध्य प्रदेश में है उदयगिरी की गुफाएं, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखो पूछा गया इसमें क्या, इसमें पूछा गया अगले क्वेश्चन में आपसे कि अमरी जो हड़प्पन सभ्यता का एक स्थल है किस प्रांत में स्थित है? अमरी ये किस प्रांत में स्थित है? अमरी जो आपका यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा अमरी के लिए? अमरी आपका स्थित है, राइट आंसर है सिंध प्रांत में, ऑप्शन नंबर आपका यहां पर ए सिंध प्रांत राइट आंसर हो जाएगा अमरी के लिए सिंध प्रांत। 326 ईसा पूर्व उत्तर पश्चिम भारत में सिकंदर का अतिक्रमण इनमें से किसके काल में हुआ था? तो सिकंदर का अतिक्रमण या सिकंदर ने चढ़ाई की थी, कूच की थी, उस समय शासन चल रहा था नंद वंश का, ऑप्शन नंबर यहां पर आपका भी नंद वंश का शासन चल रहा था सिकंदर के समय। सेना को नगद वेतन देने की प्रणाली का विधान किसने दिया? तो सेना को नगद वेतन देने की प्रणाली अलाउद्दीन खिलजी ने अपनाई थी, ऑप्शन नंबर सी। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को नगद वेतन देने की प्रणाली अपनाई थी। इनमें से किस अवधि में Lord William Bentinck governor general रहे? तो Lord William Bentinck governor general रहे 1828 से 1835 के समय, ऑप्शन नंबर सी। 1828 से 1835 के समय Lord William Bentinck governor general रहे थे। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार किस वर्ष पारित हुआ था? तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार ये आपका 1919 में पारित हुआ था, ऑप्शन नंबर सी। 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार पारित हुआ था। निम्नलिखित में से सही अनुक्रम कौन सा है? मुगल शासक का सही अनुक्रम, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या है? तो मुगल शासकों का सही अनुक्रम है, सबसे पहले आया था बाबर, बाबर के बाद हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर, फिर जहांगीर, फिर शाहजहां, फिर औरंगजेब। मुगल साम्राज्य का सही अनुक्रम।
ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, शाहजहां मुगल सिंहासन पर कब बैठा था? शाहजहां, तो शाहजहां मुगल सिंहासन पर बैठा था 1628 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए, 1628 ईस्वी में शाहजहां मुगल सिंहासन पर बैठा था। Option number A right answer है। गुप्त साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो गुप्त साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी, चंद्रगुप्त प्रथम। प्लासी युद्ध के समय बंगाल के नवाब कौन थे? तो प्लासी के युद्ध के समय बंगाल के नवाब थे Sirajuddaula. Option number A, Sirajuddaula Bengal के नवाब थे। किसके शासनकाल में इब्ने बतूता भारत आया था? इब्ने बतूता भारत आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। Option number D, Muhammad bin Tughlaq के शासनकाल में। गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह निम्न में से किससे संबंधित था? तो गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह तीन कठिया पद्धति से संबंधित था। ऑप्शन नंबर ए, तीन कठिया पद्धति से। अशोक का शिलालेख किस भाषा में लिखा गया था? तो अशोक का शिलालेख ये ब्राह्मी भाषा में लिखा गया था। ऑप्शन नंबर बी, ब्राह्मी भाषा में अशोक के शिलालेखों को लिखा गया था। चार आर्य सत्य किसका साहित्य है? तो चार आर्य सत्य बुद्ध धर्म का साहित्य, बौद्ध धर्म का। ऑप्शन नंबर ए, चार आर्य सत्य। बाणभट्ट किनके दरबारी लेखा कवि थे? तो बाण दरबारी लेखक और कवि थे हर्षवर्धन के दरबार के। ऑप्शन नंबर सी, हर्षवर्धन के दरबार के लेखक और कवि थे बाणभट्ट। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के सबसे पहले अध्यक्ष थे Aga Khan. Option number B Aga Khan सबसे पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के। भगवान बुद्ध का अस्थि विशेष, अस्थि अवशेष निम्न में से कहां सुरक्षित रखा गया है? तो भगवान बुद्ध का अस्थि अवशेष यहां पर आपको जो शहरों के नाम दिए गए हैं उनमें से पटना में सुरक्षित रखा गया है। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका डी, पटना में सुरक्षित रखा गया है अस्थि अवशेष। ग्रैंड ट्रंक रोड जोड़ता है किसको किससे? Grand trunk road, GT road जिसको बोलते हैं, तो ग्रैंड ट्रंक रोड जोड़ता है आपका दिल्ली से कलकत्ता। ऑप्शन नंबर डी, यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके अनुसार ग्रैंड ट्रंक रोड आपका दिल्ली से कलकत्ता को जोड़ता है। ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से कौन सा भारतीय दर्शन की अपेक्षा पाश्चात्य दर्शन से अधिक प्रभावित थे? तो भारतीय दर्शन की अपेक्षा पाश्चात्य दर्शन से अधिक प्रभावित थे Raja Rammohan Roy ji. Option number C, Raja Rammohan Roy ji. Option number C right answer है। किस शासक ने अपने सिक्कों पर शाक्यमुनि बुद्ध की आकृति अंकित करवाई थी? तो शाक्यमुनि बुद्ध की आकृति अंकित कराई थी कनिष्क ने। ऑप्शन नंबर सी, कनिष्क ने अपने सिक्कों पर शाक्यमुनि बुद्ध की आकृति अंकित कराई थी। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। मदन्ना एवं तथा भकन्ना किस राज्य के थे? मदन्ना और भकन्ना किस राज्य के थे? तो मदन्ना और भकन्ना ये गोलकुंडा राज्य के थे। ऑप्शन नंबर एक गोलकुंडा राज्य राइट आंसर हो जाएगा मदन्ना और भकन्ना के लिए। पल्लव नरेश नरसिंह वर्मन प्रथम ने सप्तरथ मंदिर का निर्माण कहाँ करवाया था? तो पल्लव नरेश नरसिंह वर्मन प्रथम ने सप्तरथ मंदिर का निर्माण महाबलीपुरम में करवाया था। Option number A Mahabalipuram.
ईरानी त्योहार नौरोज का प्रचलन किसने आरंभ किया? तो ईरानी त्योहार नौरोज का जो प्रचलन आरंभ किया था, बलबन के द्वारा आरंभ कराया गया था, ऑप्शन नंबर डी। बलबन ने नौरोज का प्रचलन आरंभ कराया था। गांधी जी ने दांडी यात्रा आरंभ की थी किस किस लिए? तो गांधी जी ने दांडी यात्रा नमक कानून को तोड़ने के लिए आरंभ की थी, ऑप्शन नंबर ए, नमक कानून को तोड़ने के लिए दांडी यात्रा को आरंभ किया गया था। गांधी जी ने प्रथम सत्याग्रह अभियान कहाँ से प्रारंभ किया? तो सबसे पहला सत्याग्रह अभियान चालू हुआ था Champaran, option number D, Champaran से सबसे पहला सत्याग्रह अभियान चालू हुआ था। नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी को गोली कब मारी थी? तो नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी जी को जो गोली मारी थी 30 जनवरी 1948 को मारी थी, ऑप्शन नंबर डी, 30 जनवरी 1948, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। छत्रपति शिवाजी ने के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में सत्य कथन यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, उन्होंने मराठों को एक राष्ट्र में जोड़ा था, ऑप्शन नंबर बी, मराठों को एक राष्ट्र में जोड़ा था, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और हिंदू स्वराज की, हिंदू राज्य की स्थापना की थी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है, मराठों को एक राज्य राष्ट्र में जोड़ा था। इंडियन नेशनल आर्मी किसके द्वारा बनाई गई थी? इंडियन नेशनल आर्मी ये सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा बनाई गई थी, option number A, Subhash Chandra Bose ji के द्वारा इंडियन नेशनल आर्मी बनाई गई थी। अठारह के सैनिक विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तो अठारह के सैनिक विद्रोह का तात्कालिक कारण था सैनिकों को चर्बी लगी कारतूसों की आपूर्ति करना, ऑप्शन नंबर बी, चर्बी लगे कारतूसों की आपूर्ति करना। राजा राममोहन राय किसके संस्थापक थे? तो राजा राम मोहन राय ये ब्रह्म समाज के संस्थापक थे, ऑप्शन नंबर ए, ब्रह्म समाज के संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। कालिदास क्या थे? तो कालिदास जी गुप्त काल के एक प्रसिद्ध कवि थे, ऑप्शन नंबर सी, गुप्त काल के एक प्रसिद्ध कवि थे Kalidas ji, option number C right answer हो जाएगा। लुम्बिनी किसका धार्मिक स्थल है? लुम्बिनी किसका धार्मिक स्थल है? तो लुम्बिनी जो है आपका ये बौद्धों का धार्मिक स्थल है, ऑप्शन नंबर ए, बौद्धों का धार्मिक स्थल है लुम्बिनी। भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो भारत का लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को कहा जाता है, option number C, Sardar Vallabh Bhai Patel. प्रसिद्ध सांची स्तूप किसके समय में बना था? सांची स्तूप का निर्माण किसके समय में हुआ था? तो सांची स्तूप का निर्माण हुआ था सम्राट अशोक के समय, ऑप्शन नंबर ए, सम्राट अशोक के समय सांची स्तूप का निर्माण हुआ था, ऑप्शन नंबर ए। सिंधु घाटी सभ्यता की पहचान निम्न में से किससे है? सिंधु घाटी सभ्यता की पहचान निम्न में से किससे है? तो सिंधु घाटी सभ्यता की पहचान है शहर योजना प्रणाली से, ऑप्शन नंबर डी, शहर योजना प्रणाली से सिंधु घाटी सभ्यता की पहचान है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है।
चार आश्रम निम्न में से किससे संबंधित है? चार आश्रम निम्न में से किससे संबंधित है? तो चार आश्रम का संबंध है जीवन के चरणों से। जीवन के चरणों से चार आश्रम का संबंध है, ऑप्शन नंबर ए, जीवन के चरणों से। निम्न में से किसके प्रयासों से अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था? तो विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा आपका ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा। भारत में अंग्रेजी शिक्षा के परिचय के लिए मुख्य रूप से कौन उत्तरदायी है? अंग्रेजी शिक्षा के परिचय से मुख्य रूप से उत्तरदायी आपके Lord Macaulay. Lord Macaulay option number D अंग्रेजी शिक्षा के परिचय से मुख्य रूप से आधारित हैं। लॉर्ड मैकाले ऑप्शन नंबर यहां पर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड मैकाले। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अध्यक्ष कौन था तथा सबसे पहले उसे कब बनाया गया? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अध्यक्ष था डब्ल्यू सी बनर्जी और इनको सबसे पहले बनाया गया था अठारह सौ पचासी में अध्यक्ष। अठारह सौ पचासी ऑप्शन नंबर यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ पचासी। अगला क्वेश्चन देखो, टीपू सुल्तान के शासनकाल के दौरान मैसूर की राजधानी कहाँ थी? तो टीपू सुल्तान के शासनकाल के दौरान मैसूर की राजधानी थी आपकी श्रीरंगपट्टनम। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका C, Srirangapatnam, option number C right answer हो जाएगा, मैसूर की राजधानी। हर्षवर्धन के राज्य काल में एक बड़े बौद्ध मठ की स्थापना कहां पर हुई? हर्षवर्धन के समय एक बौद्ध मठ कहां पर स्थापित किया गया? तो हर्षवर्धन राजा के समय बौद्ध मठ स्थापित किया गया था आपका नालंदा में, ऑप्शन नंबर आपका डी, नालंदा में एक बौद्ध मठ स्थापित किया गया था, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। दीन ए इलाही निम्न का नाम था। दीन ए इलाही क्या था? तो दीन ए इलाही एक धर्म का नाम था, ऑप्शन नंबर सी दीन ए इलाही एक धर्म था, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। जामा मस्जिद इनमें से किसके द्वारा निर्मित है? जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण कराया था शाहजहां ने, ऑप्शन नंबर सी शाहजहां ने जामा मस्जिद का निर्माण कराया था, ऑप्शन नंबर सी। स्वतंत्रता के बाद भारतीय लोकतंत्र के समक्ष मुख्य चुनौती क्या थी? तो स्वतंत्रता के बाद भारतीय लोकतंत्र के सामने मुख्य चुनौती थी शांति बनाए रखना, क्योंकि भारत विभाजित हुआ था और धर्मों में जो है अलग-अलग धर्मों में मतभेद था, तो शांति बनाए रखना ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाए। भारतीय इतिहास का ऐसा पहला शासक किसे माना जाता है जिसके पास स्थायी सेना थी? तो भारतीय इतिहास का पहला शासक जिसके पास स्थायी सेना थी Bimbisara, option number D Bimbisara, option number D यहां पर राइट आंसर है। ब्लैक पैगोडा के नाम से कौन सा मंदिर विख्यात है? ब्लैक पैगोडा के नाम से इनमें से कौन सा मंदिर विख्यात है? तो ब्लैक पैगोडा के नाम से कोणार्क मंदिर विख्यात है, ऑप्शन नंबर ए कोणार्क मंदिर राइट आंसर हो जाएगा। कोणार्क मंदिर को ब्लैक पैगोडा के नाम से जाना जाता है। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के किस ग्रह से स्थापित किए? तो अकबर ने सबसे पहले वैवाहिक संबंध ये स्थापित किए थे कछवाहों से, ऑप्शन नंबर डी कछवाहों से सबसे पहले वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे।
दक्षिण भारतीय शासक जिसने राज्य में रेशम उत्पादन को कृषि उद्योग के रूप में प्रविष्ट किया, तो राज्य में रेशम उत्पादक को उत्पादन को कृषि उद्योग के रूप में प्रविष्ट किया था हैदर अली ने। Option number C Hyder Ali right answer हो जाएगा। नेहरू व गांधी के विचार नहीं मिलते थे किस पर? तो नेहरू और गांधी के विचार भारत के औद्योगिकीकरण पर नहीं मिलते थे। नेहरू जी बोलते थे कि औद्योगिकीकरण अच्छा है, गांधी जी सहमत नहीं थे। बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया? बुलंद दरवाजा, तो बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था अकबर ने। ऑप्शन नंबर ए, अकबर ने बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था। निम्नलिखित में से धार्मिक पंथ के अनुयायी दिगंबर और श्वेतांबर के रूप में दो भागों में विभाजित हो गए, कौन सा धर्म था? तो दिगंबर और श्वेतांबर जैन धर्म। जैन धर्म दिगंबर और श्वेतांबर संप्रदाय में विभाजित हो गया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने पहली बार सत्याग्रह कहाँ शुरू किया था? सबसे पहली बार सत्याग्रह महात्मा गांधी जी ने कहाँ पर किया था? तो सबसे पहले सत्याग्रह किया था चंपारण में। ऑप्शन नंबर बी, चंपारण सत्याग्रह सबसे पहला सत्याग्रह था। गांधी जी ने दांडी मार्च शुरू किया था किसके लिए? तो गांधी जी ने दांडी मार्च नमक कानून को तोड़ने के लिए शुरू किया था। ऑप्शन नंबर सी, नमक कानून को तोड़ने के लिए। अलीपुर बम कांड में कौन शामिल थे? अलीपुर बम कांड में इनमें से कौन शामिल थे? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर है आपका अरविंद घोष। अरविंद घोष अलीपुर बम कांड में शामिल थे। Option number D Arvind Ghosh यहां पर राइट आंसर है। खुदाई खिदमतगार आंदोलन किसने शुरू किया? खुदाई खिदमतगार आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए राइट आंसर हो जाएगा अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा खुदाई खिदमतगार आंदोलन शुरू किया गया था। Option number A. Genghis Khan के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया किसके शासनकाल में? तो चंगेज खान के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किसके शासनकाल में किया? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश के समय। चंगेज खान इल्तुतमिश के समय आक्रमण किया था। Option number B. हंटर आयोग की नियुक्ति किसकी जांच के लिए की गई थी? हंटर आयोग, तो हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी, आपकी राइट आंसर हो जाएगा जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए। ऑप्शन नंबर यहां पर भी हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए। बौद्ध धर्म मानने वालों की संख्या सर्वाधिक किस राज्य में है? बौद्ध धर्म मानने वालों की सर्वाधिक संख्या इनमें से किस राज्य में है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए महाराष्ट्र राज्य में। ऑप्शन नंबर सी, बौद्ध धर्म को मानने वालों की सर्वाधिक संख्या, यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं ऑप्शन के अनुसार महाराष्ट्र राज्य राइट आंसर हो जाएगा। किस अंग्रेज ने पहली बार भागवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या है?
यहां पर राइट आंसर हो जाएगा चार्ल्स विल्किंस। ऑप्शन नंबर आपका भी चार्ल्स विल्किंस ने सबसे पहले भागवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया, ऑप्शन नंबर बी। किस भारतीय शासक ने आधुनिक तर्ज पर विदेशों में अपने राज जो है दूतावास खोले, राजदूतों को भेजा? तो आधुनिक तर्ज पर दूतावास खोले थे। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर है आपका Tipu Sultan, option number D. दूतावास खोले थे टीपू सुल्तान ने, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। हड़प्पा कालीन सभ्यता का विशाल कोठार या अनाज संग्रह स्थल कहां से मिला है? तो अनाज संग्रह स्थल मिला है आपका मोहनजोदाड़ो से, ऑप्शन नंबर ए मोहनजोदाड़ो से अनाज संग्रह स्थल मिला है। हड़प्पन लोगों को निम्न में से किसकी जानकारी नहीं थी? किसकी जानकारी नहीं थी? चाक, आग, लोहा या गेहूं? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा लोहे की जानकारी नहीं थी, ऑप्शन नंबर सी। लोहे की जानकारी नहीं थी हड़प्पन लोगों को, ऑप्शन नंबर सी। किस गवर्नर जनरल ने अपने आप को बंगाल का शेर या बंगाल टाइगर कहा था? तो बंगाल का शेर या बंगाल टाइगर, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड वेलेजली ने कहा था, ऑप्शन नंबर डी, अपने आप को बंगाल टाइगर या बंगाल का शेर, लॉर्ड वेलेजली। हर्षवर्धन के समय ची, किस चीनी यात्री ने भारत की यात्रा की? हर्षवर्धन के समय कौन आया था? तो हर्षवर्धन के समय आया था आपका Hiuen Tsang, option number D. Hiuen Tsang Harshvardhan के समय आया था, option number D, Hiuen Tsang Harshvardhan. 1942 ईस्वी के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान भारत का वायसराय कौन था? भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय कौन था? उस समय वायसराय था Lord Linlithgow, option number A, Linlithgow Bharat का। गो, भारत छोड़ो मतलब भारत से जाओ, तो गो से याद रखना, गो जाओ भैया, Linlithgow option number A, ये था भारत का वायसराय। अगला क्वेश्चन है महादेव गोविंद रानाडे इनमें से किसके सदस्य थे? महादेव गोविंद रानाडे का नाम आपने सुना होगा, ये प्रार्थना समाज के सदस्य थे, ऑप्शन नंबर डी। प्रार्थना समाज के सदस्य थे Mahadev Govind Ranade, option number D यहां पर राइट आंसर। जवाहरलाल नेहरू कितनी बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने? तो जवाहरलाल नेहरू राइट आंसर हो जाएगा तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने, तीन बार, ऑप्शन नंबर सी, तीन बार। बौद्ध साहित्य किस भाषा में लिखा गया है? प्रसिद्ध बौद्ध साहित्य ये सभी आपके पाली भाषा में लिखे गए हैं, ऑप्शन नंबर बी, पाली भाषा में लिखे गए हैं बौद्ध साहित्य। एलिफेंटा में चट्टान काटकर बनवाए गए प्रसिद्ध मंदिर निम्न में से किस संबंध किससे संबंधित हैं? तो एलिफेंटा में जो चट्टान काट कर मंदिर बनवाए हैं राष्ट्रकूट वंश से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्रकूट वंश से संबंधित हैं ये चट्टान काटकर बनाए गए मंदिर। बाणभट्ट किसके दरबार में रहते थे? बाणभट्ट किसके दरबार में थे? तो बाणभट्ट थे आपके हर्षवर्धन के दरबार में, ऑप्शन नंबर बी, हर्षवर्धन के दरबार में थे बाणभट्ट, ऑप्शन नंबर बी।
इस्लाम धर्म की स्थापना किस शताब्दी में हुई? इस्लाम धर्म की स्थापना हुई थी सातवीं शताब्दी में। ऑप्शन नंबर ए, सातवीं शताब्दी में इस्लाम धर्म की स्थापना हुई थी, ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से किसके वायसराय काल में रोलेट एक्ट पास किया गया? रोलेट एक्ट कब पास किया गया? कौन वायसराय था? तो रोलेट एक्ट पास किया गया था चेम्सफोर्ड के समय, option number B, Chelmsford के समय रोलेट एक्ट पास किया गया था। आईने अकबरी की रचना किसके द्वारा की गई? आईने अकबरी की रचना किसके द्वारा की गई? आईने अकबरी की रचना की गई थी अबुल फजल के द्वारा, option number C Abul Fazl right answer है। भारत छोड़ो आंदोलन किस शहर में शुरू हुआ था? तो भारत छोड़ो आंदोलन बंबई में शुरू हुआ था, ऑप्शन नंबर ए बंबई या मुंबई अभी का, option number A right answer है। लाल बाल पाल में से बाल कौन था? तो लाल बाल पाल में से बाल थे बाल गंगाधर तिलक, लाल थे लाल और पाल आप बता दो, ठीक है, लाल कौन थे और पाल कौन थे? ओके चलो कमेंट करके बताना है आपको। रेल किसके शासनकाल में चलाई गई थी? रेल, तो रेल जो चलाई गई थी ये आपकी यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में। लॉर्ड डलहौजी। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो वल्लभ भाई पटेल जी को सरदार की उपाधि महात्मा गांधी जी ने दी थी। और कहीं कहीं आपको मिलेगा कि बारदौली सत्याग्रह में जो महिलाएं थी उन्होंने दी थी, ठीक है, बारदौली सत्याग्रह में जो महिलाएं थी उन्होंने सरदार की उपाधि दी थी, वो भी सही है। और किसी बुक में आपको महात्मा गांधी जी मिलेगा तो वो भी सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अच्छा, महिलाओं ने कह के पुकारा था सरदार, और महात्मा गांधी जी ने उनको परमानेंट बोल दिया था कि चलो भैया अब आपके नाम के आगे सरदार लगेगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई थी, ऑप्शन नंबर बी 1885 राइट आंसर है। छत्रपति शिवाजी महाराज की माता का नाम क्या है? तो छत्रपति शिवाजी महाराज की माता का नाम था Jijabai, option number C Jijabai right answer हो जाएगा। छोटा बालक तेमुजिन बड़े होकर होने पर क्या कहलाया? तो छोटा बालक तेमुजिन बड़े होकर चंगेज खान कहलाया। चंगेज खान का बचपन का नाम था Temujin, option number B Genghis Khan. निम्न में से किसने 711 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था? 711 ईस्वी पर भारत पर आक्रमण, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा Mohammad bin Qasim, option number D. 711 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण किया था। अशोक द्वितीय के नाम से जाना जाता है इनमें से किसको? अशोक द्वितीय, तो अशोक द्वितीय कहा जाता है हर्षवर्धन को, ऑप्शन नंबर यहां पर डी, हर्षवर्धन को अशोक द्वितीय के नाम से जाना जाता है। जलियांवाला बाग हत्याकांड की तारीख बताइए। जलियांवाला बाग हत्याकांड की तारीख, राइट आंसर हो जाएगा आपका 13 अप्रैल 1919, ऑप्शन नंबर बी 13 अप्रैल 1919 जलियांवाला बाग हत्याकांड की तारीख। स्वराज पार्टी की स्थापना 1922 में किसने की थी? स्वराज पार्टी की स्थापना 1922 में स्वराज पार्टी की स्थापना मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास, सी आर दास ने की थी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास। निम्नलिखित में से सबसे अधिक सुधारवादी भक्ति संत कौन थे? सबसे अधिक सुधारवादी भक्ति, सबसे अधिक सुधारवादी भक्ति संत थे आपके Kabir, option number C Kabir यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, सबसे अधिक सुधारवादी भक्ति संत। मोहम्मद इकबाल के गीत सारे जहां से अच्छा को किसने संगीतबद्ध किया था? संगीतबद्ध किसने किया था सारे जहां से अच्छा को? राइट आंसर हो जाएगा पंडित रविशंकर जी ने, ऑप्शन नंबर सी पंडित रविशंकर जी ने। महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था? महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था? याद रखिएगा 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था, ऑप्शन नंबर सी। हम्पी किस राज्य का अवशेष है? हम्पी किस राज्य का अवशेष है? <clears throat> तो हम्पी आपका विजयनगर साम्राज्य का अवशेष, ऑप्शन नंबर सी विजयनगर साम्राज्य का अवशेष। कर्नाटक का कौन सा स्थान जैन की काशी के नाम से प्रसिद्ध है? जैन की काशी, तो कर्नाटक में मुदुविदर को जैन का काशी कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए मुदुविदर को जैन का काशी कहा जाता है। आयुर्वेद का पिता किसे कहा जाता है? आयुर्वेद का पिता, तो आयुर्वेद का पिता कहा जाता है चरक को, ऑप्शन नंबर बी चरक को आयुर्वेद का पिता कहा जाता है। कर्म ही पूजा है उक्ति किसने कहा था? तो कर्म ही पूजा है, ये जो उक्ति है गांधी जी की एक लाइन है, पंक्तियां, option number A Gandhi ji. Vasco da Gama अपनी केप ऑफ गुड होप की जल यात्रा की परिक्रमा के बाद भारतीय सामुद्रिक सीमा में मई चौदह सौ अंठानवे में कहां पर पहुंचा? तो वास्को डी गामा पहुंचा था कालीकट, जिसको आप कोझिकोड भी बोलते हैं, कालीकट या कोझिकोड, ऑप्शन नंबर सी। किस राज्य में है? कमेंट करके बताओ कालीकट या कोझिकोड किस राज्य में है। दो ऑप्शन दे रहा हूं, तमिलनाडु या केरल। कमेंट करके बताना कालीकट कहां पर है। बीजापुर का गोल गुंबज मकबरा किससे संबंधित है? बीजापुर का गोल गुंबज मकबरा, तो ये संबंधित है मोहम्मद आदिल शाह से, option number B Mohammad Adil Shah. निम्नलिखित में से किस तिथि को चौरी चौरा कांड हुआ था? चौरी चौरा कांड, तो चौरी चौरा कांड की डेट थी 5 फरवरी 1922, ऑप्शन नंबर बी 5 फरवरी 1922 राइट आंसर है। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? पुराणों का पुराणों का अध्ययन करने वाला सबसे पहला मुसलमान था Al Biruni, option number B Al Biruni right answer हो जाएगा। अकबर द्वारा दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा दिया जाने वाला पहला व्यक्ति, दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा किसको दिया था? तो दिया था, राइट आंसर हो जाएगा राजा टोडरमल को, ऑप्शन नंबर डी राजा टोडरमल को दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा दिया था। गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपनी साबरमती आश्रम में ठहराया था उसका नाम क्या था? <clears throat> तो एक विदेशी पत्रकार आया था दांडी मार्च के समय, उनका नाम था वेब मिलर, और गांधी जी ने इनको साबरमती आश्रम में ठहराया था, Webb Miller, option number D.
किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रार्थना, याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया था? तो प्रार्थना, याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया था बाल गंगाधर तिलक जी ने, ऑप्शन नंबर बी, बाल गंगाधर तिलक जी। इस प्रश्न का आंसर आपको कमेंट करके बताना है हमें कि भारत के निम्नलिखित वायसरायों में से किसके समय में आईपीसी और सीपीसी पारित किए गए, बताओ। सीपीसी और IPC, Indian penal code, civil procedure code, criminal procedure code किसके समय पारित किए गए थे? दो ऑप्शन दे रहा हूं, कमेंट करके बताना, लॉर्ड डफरिन या लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड डफरिन या लॉर्ड कैनिंग में से एक आंसर सही है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है आपको कमेंट करके। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।